हेलो मैं स्टुएंट्स मैंनो उपसर्भ याद्स में आपका बहुत-बहुत सवागत है अनुटर लोग तो सबसे पहले आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉबिक पर चरचा करने जा रहे हैं कि यौिया होता है ठीक है तो सबसे पहले joint venture का मतलब होता है किसी निश्चित उद्यस तरफा निश्चित समय के लिए किया जाने वाला कारे और जब ये उद्यस का प्राप्ती हो जाता है तो यह क्या हो जाता है पार्टनर्सिप में इसा तो नहीं होता है तो मतली किसी खास उदेश्री के लिए इसमें दो या दो से अधिक आदमी उस उदेश्री को पूरा करने के लिए एक साथ आते हैं और उस उदेश्री जब पूरा हो जाता है तो जो ब्यक्ति सामिल होते हैं इसमें जिस तरह पार्टनर्शिप में जो पार्टनर्शिप में ज कुला जाता है जिकीतरा पार्टनरसिप में प्रॉफट ईनलोड को बाटा जाता तो उसी तरह फों स्कूला नहीं दिया तो बराबर बाटा जाएगा इसके बाद बच्चोड़ों नेक्स्ट हम लोग चलते है इसकी क्या बित श्ताएं अर्द कि जो joint venture अस्थाई होता है अस्थाई मतले इसका निश्चित नहीं है काम पूरा joint venture खतम या किसी बिशेश कायर को पूरा करने के लिए किया जाता है जैसे पूल बनाना हो मेला में खिलोना बेचना हो या किसी तुरह का मेला खतम partnership खतम इसके अस्थापना दो या दो से अधिक ब्यक्तियों की द्वारा की जाती है इसमें का फार्म का कोई नाम नहीं होता है कोई पंजियन नहीं कराया जाता है या किसी भी बेवसाइग के लिए किया जाता है किन-किन में ज्यादा होता है तो देखिए जिसे बिल्दिक कोई प्रकार का contract लेना किसी का मानद ये कोई assets बेचना उसका खरीद बिकरी के लिए या को समायन कंसाइन करने के लिए या सेयर और डेवेंचर का अंडर राइटिंग के लिए किया जाता है बचलोग अब हम लोग क्या है कि joint venture और partnership में क्या अंतर है बहुत ही important question है ये बचलोग सबसे पहले कि joint venture का कोई नाम नहीं होता है जबकि partnership firm का एक नाम होता है इसका उद्धे से क्या होता है एक निश्ची समय में काम पूरा होने तक business करना है ये हम लोग का निरंतर चलता है partnership उसके बाद क्या होता है joint venture का registration कराना अनिवारे नहीं है जबकि partnership का joint पंजेन कराना अनिवारे है इसमें कोई rule regulation नहीं है कोई या 1932 का act लागू होता है परबंध का परबंध में हिस्चा देखिए इसमें joint co venture क्या करता है सभी co venture participate करते हैं उसका संचालन में लेकिन इसमें को ज़रूरी नहीं कि सभी partner ही participate करेंगे management में ठीक है उसके बाद क्या लिखता है six number इसमें फर्म का जब फर्म का जब स्थापना होता है उसमें नाम सब तए नहीं किया जाता है किसमें joint venture में जबकि partnership में क्या किया था नाम और अस्थानी सबसे पहले तए किया जाता है सदेश किसमें कम से कम दो और अधि joint venture account बनाया जाता है इसमें joint venture account बनाया जाता है किसमें joint venture account में लेकिन partnership में आप लोग जानते हैं revaluation account partnस के प्रेखाँट्य एकॉंट बैलेंस इट पी एल एड़िस्टमेंट एकॉंट बहुत सारे account बनाये जाते हैं ठीक है